अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का sum मालूम करने के लिए कह रहे हैं हमें एन टर्म्स के लिए, और कह रहे हैं कि उस ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन की जो लास्ट टर्म यानी कि जहाँ तक आपको sum करना है उसकी जो nth term है वो three into two to the power n minus one है, यानी कि हमें टी एन दिया हुआ है। अब जब हमें टी एन दिया हुआ है तो हम टी एन के जनरल टर्म फॉर्मूले से कंपेयर करके आसानी से ए और आर की वैल्यूज़ ला सकते हैं, मगर क्योंकि हमें एन नहीं गिवन इसलिए जो हमारा sum आएगा वो इन टर्म्स ऑफ एन ही आएगा। तो सबसे पहले तो हम ये बात जानते हैं कि जो टी एन है वो बराबर होता है a into r power n minus one. तो हमें गिवन है T n three into two whole power n minus one. अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को कंपेयर कर लें, इसको आप नाम दे दें वन का, इसको आप नाम दे दें टू का, और हम दोनों इक्वेशंस को कंपेयर कर लें, अगर कंपेयरिंग इक्वेशंस वन एंड टू, तो ए बराबर बनता है थ्री के और आर बराबर बनता है टू के। तो अब आप देख सकते हैं क्योंकि कॉमन रेशो वन से बड़ी है इसलिए हम ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का sum मालूम करने का ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, a r to the power n minus one over r minus one, क्योंकि आर वन से बड़ा है। वैल्यूज पुट करते हैं, एस एन इक्वल्स टू, जहां ए आ रहा है वहां हम थ्री और जहां आर आ रहा है वहां टू पुट कर देंगे, तो three two to the power n minus one over r minus one यानी कि two minus one. Now S n equals to three as it is, two की power n minus one as it is, और नीचे टू माइनस वन वन हो जाएगा, और आप जानते हैं डिनोमिनेटर में वन नहीं लिखते। यूं ये सवाल मुकम्मल हुआ। इसी तरह से एक और सवाल करते हैं जी। अब ये नया सवाल आपके सामने है, in a G P the first term is seven, यानी कि इस सवाल में जो चीज़ें हमें गिवन हैं उनके मुताबिक हमारे पास फर्स्ट टर्म जिसे आप ए मानते हैं वो सेवन है, the last term is four forty eight. आप, आपको पता है आप लास्ट टर्म को टी एन मानते हैं, ये फोर फोर्टी एट है, और sum भी हमें गिवन है, sum एट एटी नाइन है, यानी कि एस एन एट एटी नाइन है। और रिक्वायर्ड क्या क्या है, common ratio and number of terms. Common ratio को आप आर मानते हैं और नंबर ऑफ टर्म्स को आप एन मानते हैं।
तो अब यहाँ पर सबसे पहले तो हम टी एन के फॉर्मूले से एक इक्वेशन बनाएंगे, एक इक्वेशन हम sum के फॉर्मूले से बनाएंगे और उसके बाद फिर हम देखेंगे कि किस तरह से हम उन दोनों इक्वेशंस को आपस में साइमल्टेनियसली सॉल्व करके एन और आर की वैल्यूज़ ला सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम जानते हैं कि T N A into R to the power n minus one के इक्वल होता है। तो टी एन की जगह हम लिख देंगे 448, ए की जगह हम लिखेंगे 7 और आर की power n minus one as it is. इसी तरह से अब यहाँ पर 7 क्योंकि मल्टीप्लाई कर रहा है तो यहाँ पर आकर डिवाइड करेगा, तो 448 divide by 7 is equals to R की पावर एन माइनस वन। अब 7 से 448 को अगर आप डिवाइड करवाएं तो सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू होता है और सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, यानी कि 64 R to the power n minus one हमारे पास आ रहा है। तो हमें आ, ये इक्वेशन 1 बन गई है और यहाँ से हमें ये पता चल रहा है कि r to the power n minus one sixty four के इक्वल है। बिल्कुल वैसे ही अब हम sum का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। Since S n equals to a r to the power n minus one over r minus one, और ये फॉर्मूला कब इस्तेमाल होता है? जब आर वन से बड़ा होता है। एस एन हमें गिवन है, एस एन बराबर है 889 के, हमने एस एन की जगह लिखा 889, ए हमें गिवन है, ए सेवन के इक्वल है और इधर आर की पावर एन माइनस वन है और नीचे भी आर माइनस वन है। अब यहाँ पर हम ये चाहते हैं कि किसी तरह से आर की पावर एन की जगह आर की पावर एन माइनस वन हो जाए, ताकि हम आर की पावर एन माइनस वन की जगह 64 पुट कर सकें। तो ऐसा करने के लिए हमें यहाँ पर आर से मल्टीप्लाई डिवाइड करवाना पड़ेगा। तो 889 as it is, 7 as it is, multiplying form में भी आर आ गया, डिवाइडिंग फॉर्म में भी आर आ गया और इधर आर की power n minus one over r minus one as it is. अब ये जो डिनोमिनेटर में आर है, अगर मैं इसको ऊपर शिफ्ट कर दूं तो आर की पावर माइनस वन हो जाती है। तो 889 is equals to seven r into r की पावर माइनस वन और इसके आगे मौजूद फ्रैक्शन एज इट इज़। अब अगर मैं आर की पावर माइनस वन को अंदर ले जाकर मल्टीप्लाई करवाऊं तो आप देख सकते हैं जब आर की पावर माइनस वन आर की पावर एन से मल्टीप्लाई होगी तो आर की पावर एन माइनस वन हो जाएगी और आर की पावर माइनस वन जब वन से मल्टीप्लाई होगी तो आर की power minus one as it is आ जाएगी। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा कुछ ऐसी शक्ल इख्तियार करने वाला है। तो आप यहाँ देख सकते हैं हमने सिर्फ इस आर की पावर माइनस वन को ब्रैकेट के अंदर ले जाकर न्यूमरेटर में मौजूद दोनों टर्म से मल्टीप्लाई करवा दिया। तो आर की पावर एन माइनस वन हो गया और आर की पावर माइनस वन वन ज़ा आर की पावर माइनस वन। अब हम अगले स्टेप में इस आर की पावर एन माइनस वन की जगह 64 पुट कर देंगे और ये जो आर माइनस वन इधर डिवाइड कर रहा है यहाँ पर आकर वो मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो 889 के साथ मल्टीप्लाइंग फॉर्म में आ रहा है आर माइनस वन और इक्वल्स टू के बाद seven r as it is, r की पावर एन माइनस वन की जगह आ जाएगा सिक्सटी फोर माइनस आर की पावर माइनस वन। अब यहाँ पर हम 89 को इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करवा लेते हैं, तो 889 into r will be 889 r और माइनस साइन के बाद 889 इंटू वन एट एटी नाइन और इक्वल्स टू के बाद सेवन आर को इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करवाते हैं। सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट होता है, एट इधर टू सिक्स पर, सेवन सिक्स ज़ा forty two, it will be four forty eight r और माइनस साइन के बाद सेवन आर को जब हम आर की पावर माइनस वन से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो क्योंकि बेसिस सेम है तो पावर ऐड हो जाएंगी, आर की पावर वन माइनस वन जीरो हो जाएगी, तो सेवन इंटू आर की पावर जीरो, और आप जानते हैं आर की पावर जीरो वन के इक्वल होता है, इट मीन्स कि सेवन वन ज़ा सेवन, तो सिर्फ सेवन हो गया। अब हम नंबर को नंबर के पास और आर को आर के पास ले आते हैं, तो eight eighty nine r, four forty eight यहाँ पर आकर माइनस हो जाएगा, फोर फोर्टी एट आर और इक्वल्स टू के बाद पहले से वहाँ है माइनस सेवन, क्योंकि आपको पता है आर की पावर जीरो खत्म हो चुका, माइनस एट एटी नाइन वहाँ जाकर प्लस एट एटी नाइन हो जाएगा। अब हम एट एटी नाइन में से फोर फोर्टी एट को माइनस करते हैं तो ये बना फोर फोर्टी वन आर और इक्वल्स के बाद हम एट एटी नाइन में से सेवन को माइनस कर देंगे, ये हो जाएगा एट एटी टू। अब फोर फोर्टी वन जो इधर मल्टीप्लाई कर रहा है वहां जाके एट एटी टू को डिवाइड करेगा, तो it will be eight eighty two over four forty one. Now r equals to, जब आप इसे डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा टू। तो आर हमारे पास टू आ चुका है, मगर अभी एन लाना बाकी है क्योंकि रिक्वायरमेंट में आर के साथ नंबर ऑफ टर्म्स भी थी। तो अब हम यहां पर देख सकते हैं कि ये एक इक्वेशन है 64 equals to r to the power n minus one. इसी इक्वेशन वन में हम आर की वैल्यू टू पुट कर देते हैं तो हमें एन की वैल्यू मिल जाएगी। We put this value in equation one. Equation one becomes, equation one में सबसे पहले तो 64 एज इट इज और इक्वल्स टू के बाद आर की पावर एन माइनस वन था, आर की जगह टू आ जाएगा और टू की पावर एन माइनस वन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे लॉग भी अप्लाई कर सकते हैं और चाहें तो बेसिस सेम करके पावर्स इक्वल कर लें, तो हम बेसिस सेम कर सकते हैं। 64 के अगर आप प्राइम Factorization करते हैं तो आपको पता चलेगा कि 2 की पावर सिक्स सिक्सटी फोर होता है, यानी कि आप 64 को लिख सकते हैं 2 की पावर सिक्स और यहाँ है आपके पास 2 की पावर एन माइनस वन। अब जाहिर सी बात है बेसिस इक्वल है, इट मीन्स पावर्स इक्वल है, तो 6 किसके इक्वल आ जाएगा, 6 इक्वल आ जाएगा एन माइनस वन के, और 1 वहां जाकर 6 के साथ प्लस होगा तो यूं 7 इक्वल्स टू एन हो जाएगा, यानी कि एन की वैल्यू हमारे पास 7 आ जाएगी। तो रिजल्ट हमारे, हमारे पास आ गया। रिजल्ट मैं यहां लिख देता हूं। हमें आर का पता चल गया कि वो 2 है और हमें एन का पता चला कि वो 7 है। इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।